त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव 2021 में चुनाव ड्यूटी में लगे प्रथम मतदान अधिकारी यानी कि P1, द्वितीय मतदान अधिकारी यानी कि P2 व तृतीय मतदान अधिकारी यानी कि P3 के मतदान स्थल पर क्या कार्य और दायित्व होते हैं, आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। पीठासीन अधिकारी यानी कि पीओ के कार्य और दायित्व हम आपको अगले वीडियो में बताएँगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले हम प्रथम मतदान अधिकारी यानी कि P1 के कार्य और दायित्व पर चर्चा करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि मतदान अधिकारियों के बीच कार्य विभाजन, प्रथम, द्वितीय और तृतीय मतदान अधिकारी के कार्य और दायित्व को सुनने से पहले आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीठासीन अधिकारी मतदान स्थल पर अपने दल के किसी भी मतदान अधिकारी को कोई भी काम सौंप सकते हैं। देखिए प्रथम, द्वितीय और तृतीय मतदान अधिकारी की जैसी भी रुचि हो या योग्यता हो, उसके अनुसार पीठासीन अधिकारी किसी भी मतदान अधिकारी को कोई भी कार्य सौंप सकते हैं। तो आइए प्रथम मतदान अधिकारी यानी कि P1 के कार्य और दायित्व को समझा जाए। इसमें सबसे पहला है कि प्रथम मतदान अधिकारी निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति और अमिट स्याही का प्रभारी होगा। इसका मतलब ये है कि निर्वाचक नामावली जिसमें सभी मतदाताओं के नाम लिखे होते हैं, उस निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति का, यानी कि जब भी कोई मतदाता मत देने आता है तो निर्वाचक नामावली में जहाँ पर उसका नाम होता है वहाँ पर चिन्ह लगाना होता है, उसे निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति कहा जाता है। और अमिट स्याही, जो हाथ में अमिट स्याही लगाई जाती है, उसका जो प्रभारी होता है वो प्रथम मतदान अधिकारी होता है। इसमें जो दूसरा है वो ये है, यह मतदाताओं के पहचान करने का जिम्मेदार अधिकारी होता है। देखिए, जो भी मतदाता मत देने आता है उसकी पहचान का जिम्मेदार भी प्रथम मतदान अधिकारी होता है, यानी कि ये जिम्मेदारी उसकी होती है। इसमें तीसरा है, यह अधिकारी मतदाता के प्रवेश करते ही उसका नाम तथा वार्ड की जानकारी प्राप्त करेगा। जैसे ही मतदाता मतदान करने प्रवेश करेगा तो प्रथम मतदान अधिकारी उस व्यक्ति से उसका नाम और, और वार्ड की जानकारी प्राप्त करेगा। इसमें अगला है कि प्रथम मतदान अधिकारी मतदाता का नाम और पिता का नाम इतनी तेजी से पूछेगा कि पीछे बैठे अभिकर्तागण भी सुन सकें। इसका मतलब ये है कि जब भी कोई मतदाता मतदान करने के लिए प्रवेश करेगा तो प्रथम मतदान अधिकारी उससे उसका नाम और पिता का नाम इतनी तेज़ी से पूछेंगे कि जो पीछे बैठे पोलिंग एजेंट हैं वो भी उसे सुन सकें और उसकी पहचान कर सकें। इसमें अगला है कि निर्वाचक आयोग द्वारा निर्धारित पहचान दस्तावेजों में से किसी एक के मूल रूप में प्रस्तुत करने पर फोटोयुक्त पहचान पत्र से मतदाता के वास्तविक होने पर आश्वस्त होंगे। देखिए, निर्वाचन आयोग के द्वारा जो निर्धारित पहचान के दस्तावेज हैं, जो पहचान पत्र हैं, जिसके आधार पर मतदान किया जा सकता है, उसके आधार पर प्रथम मतदान अधिकारी तथाकथित व्यक्ति की पहचान करेगा और पहचान पत्र के अनुसार वो व्यक्ति वास्तविक होने पर आश्वस्त होगा। इसमें अगला है कि मतदान अभिकर्ताओं से आपत्ति न होने पर निर्वाचक नामावली में उसके नाम को रेखांकित करेगा। देखिए, मतदान अभिकर्ता अगर कोई आपत्ति नहीं लगाते, वो कहते हैं कि हाँ इस पहचान पत्र के अनुसार जो ये व्यक्ति है वो सही है, उस, उसके बाद प्रथम मतदान अधिकारी निर्वाचक नामावली में उसके नाम को रेखांकित करेगा। इसमें अगला है कि यदि मतदाता महिला है तो उसके नाम को रेखांकित करने के साथ ही सही का चिन्ह भी लगाएगा कि अगर मतदाता महिला है तो, तो निर्वाचक नामावली में उसके नाम को रेखांकित भी किया जाएगा और साथ में शुरुआत में टिक भी लगाया जाएगा। इसमें अगला है कि मतदान कर चुके महिला और पुरुष की संख्या की सूचना प्रथम मतदान अधिकारी से ही प्राप्त की जाती है। अतः प्रथम मतदान अधिकारी सादे कागज पर पर्याप्त संख्या लिखकर महिला और पुरुष के सामने टिक करते जाएं। देखिए, जब भी कोई ये पूछेगा कि कितना मतदान हो चुका है, उसमें कितनी महिलाएं और कितना पुरुष है, तो ये सब बताने का जो उत्तरदायी होता है वो प्रथम मतदान अधिकारी होता है। तो इसके लिए प्रथम मतदान अधिकारियों को सलाह दी जाती है कि एक सादे कागज़ पर जब भी एक पन्ना पूर्ण हो तो कितने महिला और कितने पुरुषों ने मतदान किया है, उनका टोटल क्या है, ये सब नोट करते हुए चलें। ये जब लास्ट में मतदान को समराइज किया जाता है उस समय भी काफ़ी मदद करता है। तो प्रथम मतदान अधिकारी जरूर ये कार्य कर लें। इसमें अगला बिंदु है, इसके पश्चात प्रथम मतदान अधिकारी मतदाता के बाएं हाथ की तर्जनी उंगली पर अमिट स्याही का लंबा टीका इस प्रकार लगाएं कि आधा निशान नाखून पर और आधा निशान खाल पर पड़े। देखिए, जब मतदाता की पहचान हो जाएगी, निर्वाचक नामावली में उसका नाम रेखांकित हो जाएगा। उसके बाद प्रथम मतदान अधिकारी मतदाता के बाएं हाथ की तर्जनी उंगली पर अमिट स्याही लगाएंगे और स्याही भी ऐसे लगाना है कि नाखून और थोड़ा सा खाल पर दोनों जगह टच हो जाए, क्योंकि नाखून पर अक्सर जो अमिट स्याही है वो मिट जाती है और जब खाल और नाखून दोनों पर लगेगा तो वो स्याही नहीं मिटेगी। इसमें अगला है कि यदि मतदाता के बाएं हाथ में तर्जनी उंगली नहीं है तब बाएं हाथ की मध्यमा उंगली पर निशान लगाएगा। मध्यमा भी नहीं है तो अनामिका पर और अनामिका भी नहीं है तो कनिष्ठिका पर और कनिष्ठिका भी नहीं है तो बाएं हाथ के अंगूठे पर निशान लगाएगा। तो आप समझ गए होंगे कि किस अंगुली के नहीं होने पर किस उंगली पर आपको निशान लगाना है। इसमें अगला है कि मान लीजिए मतदाता का बायां हाथ ही नहीं है तो ऐसी दशा में मतदाता के दाहिने हाथ की उंगलियों में अमिट स्याही लगाने का वही क्रम होगा, अर्थात सबसे पहले तर्जनी, फिर मध्यमा, फिर अनामिका, फिर कनिष्ठिका और अंत में अंगुष्ठ पर निशान लगेगा। देखिए, मतदाता का बायां हाथ नहीं होने पर दाहिने हाथ पर अमिट स्याही का निशान लगाया जाएगा और वो भी उसी क्रम में लगाना होगा जो क्रम आपको ऊपर बताया गया है। इसमें अगला है कि मान लीजिए मतदाता के पास दोनों हाथ नहीं है तो ऐसी दशा में मतदाता के बाएं पैर की उंगलियों पर अमिट स्याही लगाने का पूर्ववर्ती क्रम होगा। यदि बायां पैर भी नहीं है तो दाहिने पैर में अमिट स्याही लगाने का वही क्रम होगा कि अगर मतदाता के दोनों हाथ नहीं हैं तो बाएं पैर की उंगलियों पर अमिट स्याही लगाने का वही क्रम होगा जो ऊपर बताया गया है, और अगर बायां पैर नहीं है तो दाहिने पैर के उंगलियों पर भी वही क्रम होगा जिस पर अमिट स्याही लगाई जाएगी।
इसमें अगला है कि मान लीजिए मतदाता के पास हाथ और पैर कुछ भी नहीं है, तब शरीर के किसी सहज दृष्टव्य स्थान पर अमिट स्याही का टीका लगाया जाएगा। कि मान लीजिए कि मतदाता के दोनों हाथ भी नहीं है और दोनों पाँव भी नहीं है, तो मतदाता का किसी ऐसे स्थान पर, उसके शरीर के किसी ऐसे स्थान पर अमिट स्याही लगाएँगे कि जहाँ पर से स्पष्ट रूप से दिख सके। इसी के साथ प्रथम मतदान अधिकारी का जो अंतिम कर्तव्य और दायित्व है वो ये है कि इसके पश्चात मतदाता को द्वितीय मतदान अधिकारी के पास भेज देगा। कि प्रथम मतदान अधिकारी ये सारे कार्य करने के बाद मतदाता को द्वितीय मतदान अधिकारी के पास भेज देगा। देखिए, द्वितीय मतदान अधिकारी का जो पहला कार्य और दायित्व है उसके अंतर्गत द्वितीय मतदान अधिकारी मतपत्र और एरो क्रॉस सील का प्रभारी होता है। यानी कि द्वितीय मतदान अधिकारी बैलेट पेपर जिस पर वोट दिया जाता है और जिससे वोट दिया जाता है एरो क्रॉस सील, जिसे इंक पैड पर डिप करके और फिर वोट दिया जाता है, उसका प्रभारी होता है। इसमें अगला बिंदु है, यह मतपत्रों के आवंटन का अधिकारी होता है। यानी कि मतदाता को कौन सा मतपत्र देना है उसका अधिकारी होता है। इसमें तीसरा है, इस अधिकारी के पास चार प्रकार के मतपत्र होंगे। यानी कि द्वितीय मतदान अधिकारी के पास चार तरह के मतपत्र होंगे। इसमें जो सबसे पहला मतपत्र है वो ग्राम पंचायत सदस्य का होगा और जिसका रंग सफ़ेद होगा। दूसरा मतपत्र ग्राम प्रधान का होगा और इसका रंग हरा होगा। तीसरा मतपत्र क्षेत्र पंचायत सदस्य यानी कि बीडीसी सदस्य का होगा और जिसके मतपत्र का रंग होगा नीला। और चौथा मतपत्र जिला पंचायत सदस्य का होगा और इस मतपत्र का रंग होगा गुलाबी। इसमें अगला बिंदु है, द्वितीय मतदान अधिकारी को सावधानी रखनी होगी कि मतदाता को ग्राम पंचायत सदस्य हेतु उसी वार्ड से संबंधित मतपत्र दिया जाए जिस वार्ड की मतदाता सूची में उसका नाम अंकित है। देखिए, द्वितीय मतदान अधिकारी को इस बात का ख्याल रखना होगा कि मतदाता जिस वार्ड का है उस वार्ड के ग्राम पंचायत सदस्य का मतदाता पत्र मतदाता को देना होगा। इसमें अगला है, द्वितीय मतदान अधिकारी को कार्य निष्पादन में सुगमता के लिए चाहिए कि वह कागज के चौकोर टुकड़े पर वार्डों के क्रमांक लिखकर उन्हें क्रमवार अपनी मेज पर चिपका ले और संबंधित वार्ड के मतपत्र की गड्डियों को भी इन्हीं के ऊपर रख ले। ऐसा करने से सही वार्ड का मतपत्र जारी करने में त्रुटि की संभावना नहीं रहेगी। देखिए, मतदान स्थल पर ग्राम पंचायत सदस्य से संबंधित जितने भी वार्ड हैं तो द्वितीय मतदान अधिकारी को चाहिए कि वार्डों की संख्या की पर्ची वो अपने मेज के सामने चिपका ले और उन वार्डों से संबंधित मतपत्र को उसके ऊपर रख ले, जिससे जिस भी वार्ड का मतदाता आएगा उस वार्ड से संबंधित ग्राम पंचायत सदस्य का मतपत्र मतदाता को दिया जा सके। इसमें अगला बिंदु है, यह अधिकारी मतदाता सूची में अंकित मतदाता का क्रमांक चारों मतपत्र के प्रतिपर्ण में दर्ज करेगा और प्रतिपर्ण पर मतदाता के हस्ताक्षर या अंगूठा निशान लेगा। देखिए, यहाँ प्रतिपर्ण का मतलब होता है कि जब मतपत्र को फाड़ा जाता है तो उसके ऊपर का जो शेष भाग होता है उसे प्रतिपर्ण कहते हैं। तो जब भी द्वितीय मतदान अधिकारी मतपत्र को फाड़ेगा तो प्रतिपर्ण पर मतदाता के हस्ताक्षर या अंगूठे के निशान लगवाने होंगे।
इसमें अगला है कि यदि कोई मतदाता प्रतिपर्ण पर हस्ताक्षर करने या अंगूठा निशान लगाने से मना कर देता है तो उसे मतपत्र नहीं दिया जाएगा। कि यदि कोई मतदाता प्रतिपर्ण पर अंगूठे का निशान या हस्ताक्षर करने से मना करता है तो उसे मतपत्र नहीं दिया जाएगा। इस पर अगला है कि प्रतिपर्ण पर हस्ताक्षर कर दिए जाने या अंगूठा लगा दिए जाने के बाद यह अधिकारी मतदाता को मतपत्र मोड़ कर देगा, साथ में मत अंकित करने के लिए रबर सील स्याही लगा कर देगा और मतदाता को मतदान कक्ष में जाकर मत अंकित करने हेतु संकेत करेगा कि जब भी मतदाता प्रतिपर्ण पर हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान लगा देगा तो उसके बाद द्वितीय मतदान अधिकारी मतदाता को मतपत्र देगा और रबर की सील देगा, जिससे मतदाता मतदान कक्ष में जाकर अपना मत अंकित करेगा। इसमें अगला है कि मतपत्र को पहले खड़ा और बाद में पड़ा करके मोड़ा जाएगा। देखिए, मतदाता को पहले ही बता दिया जाएगा कि जो मतपत्र होगा उसे पहले वर्टिकली यानी कि खड़े मोड़ा जाएगा और फिर हॉरिजॉन्टली यानी कि पड़े मोड़ा जाएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है कि तृतीय मतदान अधिकारी। तो तृतीय मतदान अधिकारी के जो कार्य और दायित्व होते हैं उसमें सबसे पहला कार्य है कि तृतीय मतदान अधिकारी मत पेटिका का प्रभारी अधिकारी होता है। देखिए, जो मतपेटी जिसमें मतपत्र डाले जाते हैं उसका जो प्रभारी होता है वो तृतीय मतदान अधिकारी होता है। यहाँ पर जो दूसरा बिंदु है वो ये है कि यह मतदान अधिकारी मतपत्रों को सही मत पेटिका में डलवाने और मत पेटिका पर सतत निगरानी का अधिकारी होगा। देखिए, पंचायत चुनाव है तो इसमें ग्राम प्रधान का भी चुनाव होगा, ग्राम पंचायत सदस्य का भी चुनाव होगा, बीडीसी सदस्य का भी चुनाव होगा और जिला पंचायत सदस्य का भी चुनाव होगा। तो सही मतपत्रों को सही पेटिका में डालने का जो अधिकारी होता है, जो दायित्व तो जिसके ऊपर होता है, वो तृतीय मतदान अधिकारी के ऊपर होता है। इसमें जो अगला बिंदु है वो यह है कि यह अधिकारी मतदाताओं को मतदान कक्ष की ओर मतदान हेतु भेजेगा। जब द्वितीय मतदान अधिकारी से मतपत्र मतदाता ले लेंगे तो उसके बाद तृतीय मतदान अधिकारी उनको निर्देशित करेगा मतदाता कक्ष में जाकर अपना मतदान करें। इसमें जो अगला बिंदु है वो यह है कि मतदान के पश्चात मतपत्र को मतपेटिका में डलवाने में मतदाता की सहायता करेगा। देखिए, जब मतदाता कक्ष से मतपत्र पर मोहर लगाने के बाद मतदाता मतपत्र को लेकर आएगा तो तृतीय मतदान अधिकारी उन सभी मतपत्रों को सही मतपेटिका में डलवाने में मतदाता की मदद करेगा। इसमें अगला है कि मतदान के पश्चात शीघ्रता से मतदाता को बाहर भेजेगा, जिससे कि मतदान स्थल पर भीड़ न इकट्ठा हो पाए। जैसे ही मतदान पूर्ण हो जाएगा उसके बाद तृतीय मतदान अधिकारी मतदाता को शीघ्र ही मतदाता कक्ष से बाहर करेगा ताकि मतदाता कक्ष में भीड़ इकट्ठा न हो पाए। इसी तरह तृतीय मतदान अधिकारी का जो अंतिम कार्य और दायित्व है वो ये है कि बीच-बीच में पुशर के द्वारा मतपेटी में डाले गए मतपत्रों को अंदर ढकेलता रहेगा ता-, ताकि मतपेटी की पूरी क्षमता का उपयोग हो सके। देखिए, जब मतपत्र डाले जाते हैं मतपेटिका में, मतपत्रों का साइज काफ़ी बड़ा होता है और वो जिस स्थान से मतपेटिका में मतपत्र डाले जाते हैं वहाँ पर अटक जाता है। तो तृतीय मतदान अधिकारी एक पुशर होता है लोहे का, उसकी मदद से मतपत्रों को अंदर ढकेलेगा ताकि मतपेटिका के अंदर जितनी भी जगह है उसका उचित उपयोग किया जा सके। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से तृतीय मतदान अधिकारी के क्या कार्य और दायित्व होते हैं वो आपको अच्छे ढंग से समझ में आए होंगे। फिर भी अगर कोई शंका है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी तृतीय मतदान अधिकारी हैं वो अपने कार्य और दायित्व को समझ सकें और अपनी चुनाव ड्यूटी अच्छे से निभा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।